मद्यप्रदेश प्रदुश्य नियंत्रन गोड़ द्वरा लॉक्ड़ॉन के दौरान नर्पदा नदी की जल गुणवत्ता का अध्यम किया गया है और इस दौरान पुनासा से कख्राना तक करीब 17 बिंदूओं पर जल नमुनों का संग्रण किया गया उन नमुनों की जाच क है उन बेक्ट्रियर की मात्रा कम हो गई है तो यह सब एक बहुत अच्छे सुधार के संकेत हैं और इससे इस परष्ट होता है कि नर्पदा नदी की गुणवत्ता में काफी सुधार गवा है और चूंकि human activity उनके घांटों पर कम हो गई है नर्पदा की घांटों पर जैसे इन सब बतिविदियों के चलते नर्पदा नदी की गुणवत्ता में काफी सुधार देखने को मिला है और वैसे नर्पदा नदी को एश्रेनी की नदी गोशित किया गया है फिर भी उसमें गुणवत्ता में और अधिक सुधार पाए और यह जल सिर्फ डिसिंफिक्शन के पश्चात सीधे पीने योग्य होता है इतनी अच्छी नदी की गुणवत्ता जो हमें मिली है हमारे प्रयास यह रहें कि हम उसको बरकरार रखें और लॉक्डाउन के बाद भी हम ऐसे प्रयास करें कि नर्पदा नदी की जल की गुणवत्ता और अधिक सुधरती रहे और अच्छी होती रहे और यह सब हमारे एक जीवन रेका के रूप में जो मौझूद है उसका हम अधिक लाब देव सके इसमें आप सभी का सहयोग अपक्षित रहेगा धन्यवाद